सो हे गाइस, स्वागत है आपका और एक प्यारी सी वीडियो में। एंड आज के इस वीडियो पे हम थोड़ा सा कलर करेक्शन करने वाले हैं एंड कुछ नया सीखने वाले हैं। एंड बहुत लोगों का कलर करेक्शन से रिलेटेड बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम होता है एंड कुछ लोगों को मेरे प्रीसेट्स कैसे यूज़ किए जाते हैं वो भी नहीं समझ में आता है। तो इस वीडियो में हम कैसे प्रीसेट्स यूज़ करते हैं, मतलब कैसे अलग अलग प्रीसेट यूज़ कर सकते हैं एंड कैसे आप lightroom मतलब को मास्टर कर सकते हो वो भी हम सीखने वाले हैं एंड काफ़ी सारे नई नई चीज़ें सीखने वाले हैं। तो वीडियो एंड तक देखना। एंड एक चीज़ मुझे समझ में नहीं आता है कि भाई मेरे वीडियोस में क्या कमी रह रही है। अगर आप लोग कुछ नया मतलब यूट्यूब पे कुछ नया थंबनेल स्टाइल चल रहा है तो प्लीज़ कमेंट करके मुझे बताया करो, क्योंकि मुझे पता नहीं चलता है कि कौन सा थंबनेल स्टाइल मुझे अभी ट्रेंड मतलब बनाना चाहिए जो इस पर वीडियो टॉपिक ट्रेंड कर जाए। एंड स्टार्टिंग में लोग बहुत ज़्यादा कमेंट करते थे कि प्लीज़ इस टॉपिक पे एक ट्यूटोरियल बनाओ, सो मैं बनाता था एंड काफ़ी अच्छा रिस्पॉन्स मिलता था मुझे। एंड उसके बाद समय के साथ आप लोगों का सपोर्ट ही मतलब थोड़ा कम हो गया, जिसकी वजह से अब उतना अच्छा वीडियोस नहीं आता है। तो प्लीज़ आप लोग कमेंट करके बताया करो कि कौन सा मतलब थंबनेल स्टाइल अभी मुझे बनाना चाहिए जिससे वीडियो शायद मतलब ट्रेंड कर जाए एंड कौन सा वीडियो थंबनेल जो है अभी ट्रेंड पे चल रहा है। एंड उसके अलावा लाइव स्ट्रीम से रिलेटेड भी मुझे कुछ बात करना है आपसे। एंड सो इस संडे मैं एक टेस्ट स्ट्रीम करने वाला हूँ दोपहर के 12 बजे। एंड अगर अच्छा रिस्पॉन्स आया तो हर संडे को मैं दोपहर के 12 बजे स्ट्रीम करूँगा। तो अगर आप लोगों को एंजॉय करना है तो आप आ सकते हो स्ट्रीम पे। एंड इंस्टाग्राम पे मैंने ये पोस्ट डाल दिया है। एंड अभी वीडियो स्टार्ट करते हैं and let's start the video. So please आप कमेंट करके बताया करो कि आपको किस टॉपिक के ऊपर वीडियो चाहिए। सो इससे मुझे बहुत हेल्प मिलता है एंड थोड़ा सा मोटिवेशन भी मिलता है कि मुझे नेक्स्ट टॉपिक क्या डालना चाहिए, वरना मैं बहुत कंफ्यूज हो जाता हूँ कि भाई क्या डालूँ next topic. So please help करो इतना। एंड फिलहाल देखो, अब लाइव स्ट्रीम Lightroom जो है ओपन करने के बाद आपको यहाँ पे राइट साइड में बहुत सारे ऑप्शन मिलते हैं। एंड जल्दी जल्दी मैं इन बेसिकली जो 5 ऑप्शन जो आप हर बार यूज़ करते हो वो मैं बताने वाला हूँ। एंड उसके बाद जो आप कैसे प्रीसेट यूज़ कर सकते हो एंड कहाँ से आपको पहले से प्रीसेट मिल सकते हैं वो आप सीखोगे एंड बता दूंगा मैं जल्दी जल्दी। तो सबसे पहले 5 ऑप्शंस आपको दिखाता हूँ। तो सबसे पहले यहाँ पे आपको एक सन वाला ऑप्शन मिलता है जो कि यहाँ पर है। एंड इसके ऊपर एक और जो है ऑटो मतलब कलर करेक्शन वाला ऑप्शन मिलता है, जिसको अगर आप प्रेस करोगे तो ऑटो कलर करेक्शन जो कंप्यूटर जो है अपने हिसाब से ऑटो कलर करेक्शन कर देगा। एंड पहले बैक कर लेता हूँ, ये देखो पहले था एंड करने के बाद कुछ ऐसा हुआ। सो हल्का सा डिफरेंस आप देख सकते हो। एंड ये चीज़ पहले से था, सो मैं इसे करने वाला हूँ, ऐसे छोड़ दूंगा। एंड यहाँ पे अगर आप सन वाले पे प्रेस करोगे तो आपको यहाँ पे 6 ऑप्शंस मिलेंगे: exposure, एक्सपोजर से रिलेटेड, कॉन्ट्रास्ट कम ज़्यादा करने वाला, एंड यहाँ पे हाईलाइट्स है, शेडोज़ है, एंड वाइट्स है, एंड ब्लैक्स। एंड इन सभी ऑप्शंस को अगर आप ऐसे हाई और लो करके देखोगे तब आपको समझ आएगा कि कौन से फीचर का क्या काम है। एंड उसी तरीके से यहाँ पे टेम्परेचर वाला जो ऑप्शन है, यहाँ पे भी आपको मेन फ्रंट पेज पे 4 ऑप्शंस मिलते हैं जो कि टेम्परेचर कंट्रोल करता है, एंड then है वो टिंट वाला जो कलर आपका कंट्रोल करता है। Then उसके बाद यहाँ पे आपको वाइब्रेंस मिलता है जो कि और थोड़ा सा फोटो में और थोड़ा सा वाइब्रेशन यानी सैचुरेशन जो है वो थोड़ा सा इन्हेंस करता है। एंड उसी तरीके से यहाँ सैचुरेशन का भी ऑप्शन मिलता है जो कि देख सकते हो कलर को और थोड़ा सा हाईलाइट कर रहा है। एंड ये रहा आपका कलर जो एकदम ब्लैक हो गया। एंड देख सकते हो कुछ इस तरीके के फीचर है। एंड उसके बाद भी यहाँ पे और ऑप्शन मिलता है मिक्स कलर का। अगर आप मिक्स पे प्रेस करते हो तो यहाँ पे और भी ऑप्शंस आपको बहुत सारे अलग अलग कलर के ऑप्शंस मिल जाते हैं। एंड यहाँ मिक्स पे अगर प्रेस करोगे तो यहाँ पे टोटल 8 ऑप्शंस मिलते हैं। एंड इसमें से अगर आप किसी भी कलर को सेलेक्ट करते हो तो आप उस कलर से रिलेटेड सैचुरेशन या फिर लाइट को कंट्रोल कर सकते हो। जैसे यहाँ पे मैंने अगर ग्रीन को सेलेक्ट किया तो ग्रीन को मैं येलो भी कर सकता हूँ एंड थोड़ा सा ग्रीन मतलब पूरा ओरिजिनल ग्रीन जो है उसमें भी कन्वर्ट कर सकता हूँ। एंड देख सकते हो यहाँ पे सैचुरेशन, ये रहा ल्यूमिनेंस यानी कलर या फिर लाइट एंड या फिर डार्क, ये भी मैं कंट्रोल कर सकता हूँ यहाँ पे। उसी तरीके से ये जो येलो कलर है, येलो सेलेक्ट करूँगा एंड देख सकते हो येलो कलर के जो भी इसमें कलर अवेलेबल है उसको मैं यहाँ से कंट्रोल कर सकता हूँ। एंड देख सकते हो कुछ इस तरीके से। एंड उसी तरीके से ब्लू कलर जो है उसको भी मैं यहाँ पे कंट्रोल कर सकता हूँ, देख सकते हो। एंड यहाँ सैचुरेशन कम ज़्यादा करके देख सकते हो। एंड यहाँ पे स्काई ब्लू है, इसको भी मैं चाहूँ तो ब्लू या ग्रीन कर सकता हूँ। एंड I think आप लोगों को समझ में आ रहा होगा किस चीज़ से क्या होता है। एंड उसी तरीके से अब यहाँ पे बेसिकली समझ लो इसका काम कलर करेक्शन का है। एंड उसके बाद यहाँ पे आपको एक स्क्वायर कलर का ऑप्शन मिलता है जिससे आप फोटो के टेक्सचर को कंट्रोल कर सकते हो, यानी विग्नेटी वगैरह, टेक्सचर, ग्रेडियंट, यानी थोड़ा सा और डिटेल्स को कंट्रोल कर सकते हो। एंड देख सकते हो अगर मैं यहाँ पे क्रिस्टलिटी को बढ़ाऊंगा तो थोड़ा और थंबनेल में थोड़ा सा और डिटेल आ गया है। एंड यहाँ पे टेक्सचर्स को मतलब और थोड़ा सा हाई लो कर सकता हूँ, देख सकते हो कितना ज़्यादा टेक्सचर मतलब आ गया है। एंड इसी तरीके से और भी जहाँ बहुत सारे ऑप्शंस मिलते हैं, जैसे यहाँ पे डिहेज मिलता है एंड जो कि कॉन्ट्रास्ट या फिर कहूँ लाइट को कंट्रोल करता है। एंड उसी तरीके से यहाँ पे विग्नेट भी आपको मिल जाता है। एंड विग्नेट अगर आप इनेबल करते हो एंड उसके बाद मिड वाला देख सकते हो, मिड ऑप्शन से क्या हो रहा है, एंड फेदर वाले से आप देख सकते हो क्या हो रहा है। तो जैसे जैसे अगर आप ऐसे यूज़ करोगे एंड कम ज़्यादा करके देखोगे तो आपको समझ में आएगा कि किन फीचर से क्या होता है। एंड एक बार आप ये ट्राई ज़रूर से करना, आप हर फीचर्स को ऐसे कम ज़्यादा करके एक बार ज़रूर से देख लेना तो आपको समझ में आएगा कौन से फीचर से क्या होने वाला है। अब उसके बाद यहाँ पे आपको ट्रायंगल कलर का फीचर मिलता है जिसका यूज़ आप शार्पनेस या फिर फोटो के डिटेल्स या फिर सॉफ्टनेस को आप कंट्रोल कर सकते हो। यहाँ पे आपको बहुत सारे ऑप्शंस मिलते हैं, लेकिन बेसिकली यहाँ पे आपको मेन ही यहाँ पे शार्पनेस, यहाँ पे शार्पनिंग, Masking and noise reduction. Noise reduction का काम ये है कि जो दाना दाना जो मतलब कुछ फोटोज़ की क्वालिटी बहुत घटिया होता है, बॉक्स बॉक्स टाइप का, मतलब लो क्वालिटी के कारण बॉक्स बॉक्स बन जाता है, तो नॉइज़ रिडक्शन से आप उसको कम ज़्यादा कर सकते हो। एंड मास्किंग भी वही सॉफ्टनेस जो है वो आपके फ़ोटो का सॉफ्टनेस बढ़ाता है। एंड अगर आप यहाँ पे कलर नॉइज़ रिडक्शन बढ़ा दोगे एंड उसके बाद यहाँ पे नीचे आपके दो ऑप्शन इनेबल हो जाएंगे, details and smoothness. And smoothness तो आप नाम से ही समझ गए होगे, फोटो के स्मूथनेस को कंट्रोल करता है। एंड यहाँ पर कुछ यहाँ पे एक प्रोफाइल कलर का ऑप्शन मिलता है जो कि आपके पहले मतलब आपके इसमें अवेलेबल जो प्रीसेट्स हैं आपको यहाँ पे मिल जाएंगे। कुछ यहाँ मैंने यूज़र प्रीसेट्स में इंस्टॉल किए पहले से एंड कुछ यहाँ प्रीसेट पहले से थे। ये यूज़र प्रीसेट मैंने अलग से इंस्टॉल किया है जिसमें 23 अलग अलग तरह के प्रीसेट यहाँ पहले से अवेलेबल है। एंड देख सकते हो कुछ इस तरीके है। एंड चाहो तो आप इसे यूज़ करके अलग अलग इसमें चेंजेस करके अपना कुछ नया प्रीसेट भी बना सकते हो। एंड देख सकते हो मैंने इस वाले प्रीसेट का यूज़ करके एक नया प्रीसेट अपने लिए एक नया प्रीसेट बनाया है एंड वो मैं अभी आपको आगे दिखा दूंगा। एंड अब देखो इस प्रीसेट को मैं किसी और थंबनेल पे कैसे यूज़ कर सकता हूँ। जैसे मैं ये वाला अप्लाई कर, थोड़ा यूनिक है एंड ये वाला मैं यूज़ करने वाला हूँ। एंड अच्छा एक minute, preset applied, discard, cancel, and यहाँ पे अप्लाई कर देता हूँ। एंड इसके बाद अगर मैं इसे चाहूँ तो किसी और थंबनेल पे भी यूज़ कर सकता हूँ। जैसे ये वाले थंबनेल पे मैं वो वाला प्रीसेट यूज़ करना चाहता हूँ, तो क्या करूँगा मैं यहाँ पे पहले इसका कॉपी कर लूँगा, ठीक है। पहले यहाँ पे आपको 3 डॉट पे क्लिक करना है एंड यहाँ कॉपी सेटिंग्स आपको मिलता है। एंड यहाँ पे चाहो तो टूल्स, यानी अगर आप क्रॉप व्रॉप करते हो तो उसको भी यूज़ कर सकते हो। एंड यहाँ पे कॉपी सेटिंग्स एंड then यहाँ पर इस पे जाकर आप यहाँ पे 3 डॉट पे फिर से क्लिक करना एंड then यहाँ पे पेस्ट सेटिंग अगर आप करोगे तो वो वाला प्रीसेट जो है वो इस पर अप्लाई हो जाएगा। लेकिन इसका कलर जो है वो स्टार्टिंग में से ही उससे थोड़ा डिफरेंट था, जिसके कारण थोड़ा सा डिफरेंट टोन आपको मिला। हम देख सकते हो उसी वाले थंबनेल को जो मैंने दिखाया था आपको, उसका यूज़ करके मैंने कुछ अपना एक डिफरेंट टाइप का थंबनेल बनाया है, मतलब टेक्सचर बनाया है जो कि काफ़ी सही लगता है। एंड देख सकते हो यहाँ पर भी आपको मैं कुछ दिखाता हूँ, इस पर मैं अप्लाई करके दिखाता हूँ। अगर मैं यहाँ पे पेस्ट सेटिंग करूँगा तो देख सकते हो ये काफ़ी डिफरेंट तरह का जो मैंने उस पर कलर करेक्शन किया था वो इस पर मैंने कॉपी कर लिया है। एंड इसी तरीके से आप अलग अलग थंबनेल को कॉपी एंड पेस्ट कर सकते हो। एंड अब यहाँ पे अगर आप यहाँ पे शेयर का ऑप्शन देखोगे तो यहाँ पे आपको सेव टू डिवाइस का मिल जाएगा, तो यहाँ से आप डिवाइस पे सेव भी कर सकते हो। या फिर अगर आप एक्सपोर्ट एज DNG अगर आप यहाँ पे सेलेक्ट करोगे तो आप इसको एक प्रीसेट के तरह भी यूज़ कर सकते हो। एंड ये अगर सेव कर दोगे यहाँ एक्सपोर्ट एज DNG, तो अगर आप चाहो तो जैसे यहाँ पे आप कॉपी सेटिंग्स कर रहे हो आपका फीचर इनेबल हो जाएगा जब भी आप उसको सेंड करोगे इसमें एंड कॉपी सेटिंग करोगे तो चाहो तो आप किसी पे भी पेस्ट कर सकते हो। एंड कुछ इस तरीके का पूरा ट्यूटोरियल था एंड उम्मीद करता हूँ ये ट्यूटोरियल आपको समझ में आया होगा। एंड अगर अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक ज़रूर से कर देना एंड हाँ थोड़ा सा हेल्प जो मैंने आपको बोला है वो ज़रूर से कर देना। एंड अगर लाइव स्ट्रीम एंजॉय करना चाहते हो तो संडे को लाइव करूँगा मैं, ज़रूर से आना। एंड इस वीडियो को यहीं पे एंड करते हैं। Thanks for watching.